आज का यह वीडियो Robert Greene की famous book the law of human nature पर आधारित है। यह New York टाइम की बेस्ट सेलर बुक में से एक है। यह बुक हमें यह सिखाती है कि हम अपने आसपास के लोगों के बिहेवियर को कैसे पहचानें। इससे हमें पता चलता है कि लोग जो कुछ करते हैं वो क्यों करते हैं, हम अपने इमोशन को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब कि एक मुखौटे के पीछे छुपे लोगों को असली चेहरा हम कैसे पहचानें। The law of human nature सब बुक्स हमें सक्सेस, सेल्फ इम्प्रूवमेंट और सेल्फ डिफेंस के बेहतरीन टूल्स और नॉलेज प्रदान करती है। इस बुक्स में कुल चैप अट्ठारह चैप्टर्स हैं और मैंने इस बुक्स को दो पार्ट में डिवाइड किया है और उनमें से एक एक करके आप सभी को चैप्टर्स के बारे में डिटेल से बताऊंगा। इस वीडियो में मैंने चैप्टर एक से लेकर नौ तक बातें बताई हैं, बाकी के नौ चैप्टर की समरी आपको दूसरे पार्ट में बताऊंगा। इस वीडियो के अंत में बताए गए सभी चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट बातों को शॉर्ट में दोबारा दोहरा दूंगा ताकि इस वीडियो में बताई गई सभी बातें आपको आसानी से याद रहें। तो चलिए इस वीडियो को अंत तक देखना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस पार्ट की part one. Master your emotion self, स्वयं के भावनात्मक रूप को वश में करें। The law of irrationality. Writer का कहना है कि भले हम अपने फ्यूचर को खुद कंट्रोल में समझते हैं, लेकिन अक्सर हम अनजान होते हैं कि कैसे हमारे इमोशन हमारे कंट्रोल करते हैं, हमारे इमोशन हमें वादी दिखाते हैं जो हम देखना चाहते हैं। इस तरह हम रियलिटी से दूर हो जाते हैं। जीवन में अक्सर गलत डिसीजन ले लेते हैं। रियलिटी यानी एक ऐसी एबिलिटी जो हमें इमोशन से हटकर रिलेशनल चीज़ों, तरीकों से सोचने के, ज़िंदगी की रियलिटी से पहचान कराने में हमारी मदद करती है। जब एक बार एंथेस और एथेंस पर स्पार्टा ने हमला किया तो प्राचीन एथेंस के मारा महान राजनेता पैर पेरिसलेस ने सभा को संबोधित करते हुए युद्ध से बचने के लिए रेशनल योजना बनाई। रेशनल योजना मतलब कि रियलिटी। अब पेरिसलेस ने एक रेशन, रेशनल व्यक्ति थे। वह ज्ञान की देवी एथेना की पूजा करते थे। इस बात पर यकीन करते थे कि रेशनल होकर ही प्रोग्रेस हो सकती है। रेशनल होकर यानी रियलिटी में सोचकर ही प्रोग्रेस हो सकती है। लेकिन उसी समय एथेंस में प्लेग की बीमारी फैल जाने से कई लोग मारे गए। उनमें से पेरिसलेस भी थे पेरिसलेस भी थे जिसमें पेरिसलेस का प्लान फेल हो गया और स्पार्टा की सेना ने इस बात का फ़ायदा उठा लिया और एथेंस पर हमला कर दिया। एथेंस के लोग अपनी हार का कारण पेरिसलेस को मानने लगे। एथेंस एथेंस के लोग अपनी हार का बदला लेना चाहते थे। गुस्से ने उन्हें अंधा कर दिया था। उन्होंने बार बार इरेशनल होकर, मतलब कि विदाउट रियलिटी और निराशाजनक तरीके से युद्ध किया, लेकिन हर बार हार का सामना करना पड़ा। अपने इमोशन के बहाव में आकर इंथेंस एथेंस ने अपनी सुख समृद्धि और सेना दोनों गंवा दी। जब तक हम अपने अप, अपने और दूसरों के इमोशन और से इन्फ्लुएंस होते रहेंगे तब तक हम रिलेशनल नहीं बन पाएंगे, मतलब हम रियलिटी नहीं समझ पाएंगे। यानी समझ को बढ़ाने के लिए हमें सबसे पहले अपने इमोशन के उनके कारण को समझना ज़रूरी है। जिस तरह प्रैक्टिस से खिलाड़ी फ्लेक्सिबल बनता है, उसी तरह थॉट्स पर ध्यान देने से इमोशन को कंट्रोल किया जा सकता है। इरेशनल ना समझ व्यक्ति को उसके इमोशन कभी भी सक्सेसफुल नहीं होने देते। अपने इमोशन पर काबू पाने के लिए तीन इंपॉर्टेंट बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। पहला स्टेप यानी बाइसेस यानी झुकाव को पहचानना। हम अक्सर वही करते हैं जो हमें खुशी हो। दूसरा स्टेप यह है कि अपने इमोशन और उनके कारणों को जानना। और तीसरा इम्पोर्टेंट स्टेप है कि अपने अंदर को रिलेशनल पावर के बाहर लाने की दिशा में काम करना। यदि आप अपने इमोशन को रिलेशनलिटी के तालमेल बिठा लेंगे तो खुद के इमोशन को कंट्रोल करने से आपको कोई नहीं रोक सकता। आत्म प्रेम प्रेम और सहानुभूति को बदलना। The law of narcissism सहानुभूति या संपत्ति हमें सबसे जोड़ने वाली सोशल पावर को दिलाने में एक टूल है। इंसान का सम, इंसान एक सामाजिक प्राणी है और उसकी लाइफ का पर्पस ना खुद से प्रेम करना बल्कि दूसरों के प्रति संवेदनशीलना यानी एम्पथी रखना भी है। इस इंसान को अटेंशन की भूख जन्म से होती रहती है, इसलिए हम खुद को एक ऐसी इमेज बना लेते हैं जो सिर्फ हमें अपनी इम्पोर्टेंस का एहसास दिलाती है, बल्कि हमारे मन में दूसरों से सुपीरियर भी बना देती है। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हम अपने पेरेंट्स के क्वालिटीज़ को अपना अपनाते जाते हैं। ऐसा देखा गया कि अक्सर ऐसे ही बच्चे नार्किसिस्ट बनते हैं जिनके पेरेंट्स या तो बचपन से उन पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते या बहुत अधिक ध्यान देते हैं, उन्हें भी किसी से मिलने जुलने का मौका नहीं देते हैं। नार्किसिस्ट ऐसे व्यक्ति को कहते हैं जो खुद से प्यार करता है, जो हमेशा कंट्रोल करना चाहता है, दूसरे को कंट्रोल करना चाहता है। नार्किसिस्ट व्यक्ति हमेशा हमेशा अटेंशन की तलाश में रहता है। यदि नार्किसिस्ट संकोची यानी इंट्रोवर्ट हो तो वह खुद की अलग दुनिया बना लेता है जहाँ वह या खुद का सबसे कमज़ोर समझा ये सबसे बेहतर समझा। वही एक इंट्रो एक्सट्रोवर्ट नार्किसिस्ट उल्टी सीधी हरकतों से लोगों का ध्यान अपनी ओर अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है और वह हमेशा सेल्फ डाउट और स्ट्रेस से घिरा रहता है। लेखक ने हम यहाँ पर चार प्रकार के नार्किसिस्ट के बारे में बताया कि पहला कंप्लीट कंट्रोल नार्किसिस्ट। कुछ नार्किसिस्ट ना सिर्फ खुद को बेहतर साबित करना पसंद करते हैं बल्कि वो चाहते हैं कि दूसरे उनके हिसाब से चलें। हिटलर और स्टालिन ऐसे में से एक नार्किसिस्ट व्यक्ति के उदाहरण थे। दूसरा थ्रेटिकल नार्सिसिस्ट। कुछ लोग अटेंशन पाने के लिए अक्सर ड्रामा करते हैं, बहाने बनाते हैं, उन्हें थ्योरेटिकल नार्सिसिस्ट कहा जाता है। तीसरा म्यूचुअल नार्सिसिस्ट। आमतौर पर कपल्स के बीच में म्यूचुअल नार्सिसिज्म देखने को मिलता है। चौथा हेल्थी नार्सिसिस्ट। ऐसे लोग जो खुद के साथ दूसरों को भी इम्पोर्टेंट देते हैं और उनके बिहेवियर को भी आसानी समझते हैं। रियलिटी में हम सब कहीं ना कहीं नार्सिसिस्ट हैं, लेकिन राइटर कहना चाहते हैं कि सेल्फ लव के साथ साथ दूसरों के प्रति एम्पैथी रखना, दूसरों को समझना भी ज़रूरी है। सी थ्रू पीपल्स मास्क, लोगों के मुखौटे पर देखें। नंबर तीन, the the law of role playing. लेखक कहते हैं कि हर व्यक्ति अपने चेहरे की एक अच्छी अच्छाई का एक मास्क पहन कर रखता है। लोग अक्सर अपने पोलाइट और खुश और कॉन्फिडेंस से भरे बिहेवियर से अपने पीछे जेलसली और इनकैरसिटी को छुपा रखते हैं। यदि हम लोगों को दिखावे की हकीकत समझाएंगे तो हम उनकी असलियत कभी नहीं समझ पाएंगे। हर व्यक्ति अपनी बातों को और बिहेवियर को कुछ मेमोरेबल हिंट्स देता है, जिन्हें यदि हम ध्यान से ऑब्जर्व करें तो काफ़ी हद तक मास्क के पीछे छुपे व्यक्ति का असली चेहरा देख सकते हैं। 1990 में जब फेमस साइकोलॉजिस्ट और हाइपोथेरेपिस्ट मिल्टन एरिक्सन को पैरालिसिस का दौरा पड़ा तो उस वक्त वह व्यक्ति कुछ भी कर पाने में असमर्थ थे। जब उन्होंने अपने भाई और बहनों को बॉडी लैंग्वेज यानी बोलने का तरीका, हाव भाव, ब्रीथिंग जैसी चीज़ों को ऑब्जर्व किया करने में बिताया तो धीरे धीरे एरिक्सन को समझ आ गया कि लोगों को ऑब्जर्व करने के लिए केवल उन्हें समझा जा सकता है, बल्कि उन्हें काम काज, पसंद नापसंद, झूठ बोलने का हिंट्स, उनका पास सब कुछ जाना जा सकता है। बोलते समय हम लगभग 65 अशाब्दिक यानी नॉन वर्बल हिंट्स का उपयोग करते हैं। यदि आप शांत होकर अपने आसपास के लोगों को ऑब्जर्व करें तो उनके बात करने और उनके तरीके और मूड को भी समझ सकते हैं। जब हम छोटे बच्चे होते हैं तो लोगों की बॉडी लैंग्वेज को पहचान लेते हैं, लेकिन जैसे ही हम बड़े होते हैं तो नॉन वर्बल हिंट्स को पहचानना भूल जाते हैं। यदि हम अपनी लाइफ में हाव भाव पर ध्यान देकर लोगों को ऑब्जर्व करके ना ना सिर्फ लोगों के सामने सिंसियर और हॉनेस्ट देख सकते हैं, बल्कि लोगों का बिहेवियर, उनकी असली मूड को समझ सकते हैं। नंबर चार, determine the strength of the people character. लोगों को चरित्र और ताकत की निर्धारण करें। The law of compulsive behaviour. दोस्तों, दूसरों के साथ जुड़ने या काम करने से पहले उनके स्टेटस या उनके द्वारा वक्त दिखाई गई इमेज या से इन्फ्लुएंस ना होकर हमें उनके प्रेर उनके कैरेक्टर को समझने के लिए खुद को ट्रेन करना चाहिए। लोगों को हर दिन के हैबिट्स उन्हें एक ही काम दोबारा करने के लिए प्रेरित करते हैं। अगर ऐसे पैटर्न को नज़दीक से देखें तो आप जान जाएंगे कि लोग कोई भी काम कर एक बार नहीं करते। हर व्यक्ति बार बार अपने बिहेवियर को रिपीट करता है। कोशिश करें कि हमेशा मजबूत करेक्टर से लोगों को और अपनी ओर अट्रैक्ट करें। टॉक्सिक या निगेटिव टाइप के लोगों से दूर रहें। साथ ही अपने करेक्टर को भी ऑब्जर्व करें ताकि अपने रेगुलर पैटर्न्स को तोड़कर अपनी लाइफ में सक्सेसफुल बन सकें। राइटर ने अमेरिका के मशहूर film director businessman Howard Hughes के एग्जाम्पल में समझाया कि ओबीडिएंट एक शर्मीले ह्यूज़ की पेरेंट्स की मौत के बाद ऑब्सेसिव और विद्रोही बन गए। बिजनेस मैग्नेट ह्यूज़ एंड हिमेस को लोगों के सामने बहुत ही सक्सेसफुल पर्सन के थे, लेकिन उनकी लाइफ के पैटर्न स्ट्रेस और अपने आसपास की हर चीज़ को कंट्रोल करने की भावना से हरा भरा था। हर इंसान का करेक्टर दूसरों से अलग होता है, लेकिन कुछ लोग का बिहेवियर हमारे लिए टॉक्सिक रहता है। इस प्रकार लोगों से हम हमेशा दूर रहना चाहिए, जैसे कि हाइपर प्रोफिशिएंट लोग जो कभी किसी भी काम से खुश नहीं होते, रिबल या विद्रोही जिनका चरित्र एक्साइटिंग लगता है लेकिन रियलिटी में उनका बचपन होता है। पर्सनलाइजर लोग ऐसे दूसरों को हर बात से बुरा मान जाते हैं और हमेशा उस बात को दूसरों से ब्लेम करने लगते हैं। इसके अलावा ड्रामा करने वाली बड़ी बड़ी डींगें हाँकने लगते हैं, उनको कंट्रोल करने की कोशिश करने लगते हैं और दूसरों के साथ भी रहना चाहते हैं। So become exclusive object of desire means इच्छाओं को इच्छाओं की एक मायूबी वस्तु बने। The law of convent covetousness, the law of covetousness. और दोस्तों, किसी भी किसी चीज़ का हमारे पास होना या ना होना हमारे ऊपर इम्पैक्ट डालता है। किसी चीज़ का ज़्यादा होने से हमें घुटन महसूस होने लगती है और किसी चीज़ का ना होने से अट्रैक्ट करता है। हर इंसान के अंदर जो चीज़ें उसके पास नहीं है, उसे पाने के लिए डिजायर सबसे ज़्यादा होती है। यदि आप अपने आसपास की मास्टरी रहस्य बनना सीख सीख जाएंगे तो लोग आपको पाना चाहेंगे और आपसे जुड़ना चाहेंगे। जब भी लोगों के सामने ऐसी चीज़ आती है जो ना उसके पास है और ना ही उसे कभी मिल सकती है, तो वह लोगों का डिज़ायर बन सकती है। मशहूर कैनल फैशन के फाउंडर्स कोको कैनल के बचपन से उन चीज़ों को अट्रैक्शन करना था जिसके लिए डिस्ट्रैक्टर थे, प्रतिबंधित थी। वह हमेशा करना चाहती थी, उससे पहुंच दूर कर, पहुंच से दूर था। लेकिन जब कोको चैनल को ये समझ आ गया कि ह्यूमन नेचर का डिज़ायर है तो उसे किसी भी व्यक्ति से फ़ायदा उठा सकता है। डिज़ाइन को एक ऐसे मिस्ट्री में बदला जा सकता है और उसे सुलझाना, जानना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं। कोको कैनल की तरह आपको भी नज़रिए को बदलने की ज़रूरत है। अपने डिज़ायर को जानने के बजाय ये लोगों को, लोग क्या चाहते हैं उसकी छुपी इच्छाएं, उनके डिज़ायर को पहचानें। अगर आप प्रेशंस और मिस्टीरियस का प्रभाव होगा तो लोग खुद ब खुद आपकी तरफ के से चलाएंगे। लोगों को हमेशा अपने अपने प्रोडक्ट के लिए एक्साइटेड बनाए रखने के लिए उन्हें सरप्राइज़ करें, उनके डिज़ायर को समझने की कोशिश करें। आखिर में रियलिटी के साथ गहरा रिलेशन बनाएं जो आपको शांत और फोकस होने में मदद करेगा। हमेशा याद रखें कि आप अपने डिज़ायर के मालिक हैं, ना ना उसके नौकर। उसका कौन क्या हमेशा अधिक बेटर इन्वायरमेंट हो सकता है। नंबर छः, अपने दृष्टिकोण को विस्तार करें। हर इंसान का नेचर होता है कि प्रेजेंट में जो हमारे सामने होता है हमें सुनाई देता है, हम केवल उसी पर ध्यान देते हैं। यही वजह है कि हम लुभावने वाली स्कीम जैसे आसानी से पैसा कमाने वाले जैसे वादों के बहकावे में आ जाते हैं। ऐसे लोग से दूर रहें जो काम के रिजल्ट के बारे में नहीं सो काम काम के रिजल्ट के बारे में नहीं सोचते हैं। ऐसे लोग अपनी निगेटिव एनर्जी को आपसे नुकसान पहुंचा सकते हैं। आपकी नज़र हमेशा बड़े प्रॉफिट पर होनी चाहिए जो शायद आपको फ़ायदा ना दे लेकिन फ्यूचर में ज़रूर फ़ायदा देगी। शॉर्ट टर्म की सोचने सोच से अनजाने और ख़तरनाक रिजल्ट मिल सकते हैं। ऐसा ही 1920 में यूएस में हुआ था जब यूएस में शराबबंदी अनाउंस कर दिया है, लेकिन उसे ठीक उलट इस फैसले को केवल शराब का कंजप्शन बढ़ गया। यह डिसीजन बिना गहराई से सोचकर जल्द ही निकालने हाल हल निकालने के लिए किया गया, इसलिए डिसीजन बुरी तरह फेल हुआ। हम सभी बाकी की तरह प्रेजेंट में सुख ढूंढते हैं, लेकिन यदि हम अपने लॉन्ग टर्म गोल्स को लेकर चलेंगे तो न सिर्फ हम प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देंगे बल्कि हमें ये शांत और इफेक्टिव बनाएगा। अंत में यदि हम प्रेजेंट के प्रेजेंट में रहेंगे तो प्रॉब्लम्स और उनके कारण में हो जाएंगे, क्योंकि प्रेजेंट हर बार प्रॉब्लम की जड़ें होती हैं, पास्ट में छिपी होती हैं। The soften people's resistance by the confirming their opinion. लोगों को स्वयं की राय से पुष्टि करके उनके अनुरोध पर काम करें। The law of defensiveness. लोग हमेशा सोचते हैं कि वो आज़ाद हैं, लेकिन जब कोई उन्हें फुसलाने या बदलाने की कोशिश करता है तो डिफेंसिव बन जाते हैं। इसलिए लोगों को उनकी डिफेंसिव पोजीशन से हटाने के लिए हमेशा उन्हें ऐसा देखना चाहिए कि वो जो कर रहे हैं खुद की मर्ज़ी से कर रहे हैं, ना कि अपने कहने पर। लोगों को विश्वास कभी भी कभी भी सवाल न उठाएँ उनकी इंटेलिजेंस पर, अच्छाई को लेकर इनसिक्योर महसूस करवाएँ। इससे वो और अधिक डिफेंसिव हो जाएँगे और अपने काम को अधिक मुश्किल अधिक मुश्किल हो जाएगा। तो अमेरिका के छत्तीसवें प्रेसिडेंट लॉर्ड एंड जॉनसन लोगों के मुताबिक तो काम कर, करवाने में मास्टर थे। जॉनसन का सिर्फ एक ही पर्पज़ था कि एक दिन यूएस का प्रेसिडेंट बनना। उन्होंने शुरुआती गुस्सैल इमेज को बदलकर अपने रास्ते से हटकर सहयोगी दलों को जीतने की कोशिश की, दूसरों पर अपनी पकड़ अपनी पकड़ बनाने की कोशिश की। जैसे ही उनकी पकड़ बन गई तो उन उनके अंदर एक एक्सपेंसिव आ गया, जिससे क्या हो गई, जैसे पकड़ बनी उनकी लोगों के बीच उनका एक एटमॉस्फेयर बन गया, जिससे उनकी एक खुद के नज़रिए के एक बड़ा बिहेवियर बजाने की कोशिश करें। So comfort your dark side, अपनी डार्क साइड को पहचानें। The law of repression, हमारे इरेशनल इमोशन हमें वही दिखाते हैं जो हम नहीं देखना चाहते हैं, इसलिए हमें अपने सोच समझ कर रिलेशनल तरीके से फैसले लेने चाहिए। हम सभी कहीं ना कहीं नार्सिसिस्ट होते हैं, लेकिन दूसरों में हमें बिहेवियर को समझना है। यदि हम दूसरों को इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं तो सेल्फ ओपिनियन को पहचानें और दूसरी तरफ रखें। सो आई होप इस Book Summary से आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा और काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंस्पायरिंग लगी होगी। So if you like this video, subscribe channel and share with your friends and family. Thank you so much for watching this video. See you soon, signing off.